अस्सलाम वालेकुम, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा Module नंबर थ्री चल रहा है, जिसकी प्रीवियस दो वीडियोस के अंदर हमने डोमेन और डोमेन के ओवरव्यू को कवर कर लिया। आज जो हमारा लेक्चर है वो CDN के ऊपर है, ठीक है। CDN क्या होता है उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। बगैर टाइम वेस्ट किए मैं आपको नोट पैड की स्क्रीन पे लेकर चलता हूँ, जहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको डिस्कस करने के बाद हम थोड़ा प्रैक्टिकल करेंगे इनको। First of all, what is CDN and how it works, difference between CDN and attach hosting and normal domains. CDN जो होता है it stands for content sorry content delivery network, ठीक है। Content delivery network है CDN. और CDN के काम क्या है वो हम देखते हैं। CDN जो होता है वो आपके website की डिफरेंट कॉपीज़ बना के रखता है अपने पास। अगर आपकी website जो है वो पाकिस्तान में होस्टेड है और अगर कोई इंसान उसको अमेरिका से ओपन करने की कोशिश कर रहा है तो पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान बहुत ज़्यादा डिस्टेंस है, तो वहाँ से रिक्वेस्ट आएगी पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से रिक्वेस्ट जाएगी अमेरिका के अंदर, और तब जाके वो पेज उसको व्यू होगा, उसकी एक्सेस होगी उसको, और उसमें बहुत ज़्यादा आपकी website की स्पीड स्लो हो जाती है, टाइम लगता है इसमें, ठीक है, और उससे बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज यूज़ होती हैं आपके सर्वर की। Content delivery network क्या होता है कि वो आपकी website को कॉपी कर लेगा, अमेरिका के लिए भी, इंडिया के लिए भी, फ्रांस, यूरोप के लिए भी, इसके अलावा मुख्तलिफ मुल्कों के लिए वो उसको उसके नियरेस्ट सर्वर के ऊपर होस्ट कर लेगा, ठीक है। Content delivery network CDN के अपने हर मुल्क के अंदर सर्वर्स होते हैं, तो वो उन्हीं अपने सर्वर्स के ऊपर इस website को होस्ट करेगा। अगर एक बंदा पाकिस्तानी website को अमेरिका से ब्राउज़ कर रहा है तो वो जो उसके पास मौजूद होगी अमेरिका के अंदर, उसके सर्वर के अंदर उस पाकिस्तानी website की कॉपी, तो CDN उसको वो शो करेगा। अगर कोई बंदा फ्रांस से पाकिस्तानी website को ब्राउज़ कर रहा है तो CDN अपने फ्रांस के सर्वर में मौजूद कॉपी से आपकी website को दिखाएगा और उससे आपकी रिसोर्सेज बचेंगी, आपकी website क्विकली जो है वो ओपन हो जाएगी और यूज़र को फास्ट जो है वो एक्सेस मिलेगी आपकी website की। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि CDN क्या चीज़ है और CDN किसको कहते हैं। CDN CDN Content Delivery Network is a network of interconnected servers that speed up a web page loading for data heavy applications. ठीक है, अब इसकी बिगेस्ट एग्जांपल जो है वो Cloudflare है। Cloudflare CDN network है जो आपकी website की कॉपीज़ बना के रख लेता है और वो हर एक यूज़र को उसके रीजन, उसकी कंट्री के लिहाज से अपने नियरेस्ट सर्वर से उस website की कॉपी प्रेजेंट कर लेता है। तो इससे आपकी ऑफिशियल website जो होती है वो चाहे जहाँ भी होस्ट हो, वो इतना लंबा जो सफ़र होगा website का यूज़र तक, उससे बच जाएगा और दूसरे नंबर पे यूज़र को फास्ट एक्सपीरियंस मिलेगा आपकी website के ऊपर, ठीक है।
ये CDN है, इसको कनेक्ट करने के हवाले से अगर आपको नहीं पता है तो I guide you in the next video. और अब ये काम कैसे करता है वो मैंने आपको बता दिया कि एक वेबसाइट की कॉपीज़ बना के ये रख लेगा अपने डिफरेंट सर्वर्स के ऊपर, और जहाँ जहाँ से यूज़र आएगा उसको वो अपने करीबी सर्वर से उस वेबसाइट की कॉपी को शो करवा देगा। अभी यहाँ पे एक डिफरेंस हम देखते हैं कि difference between CDN and attached hosting and normal hosting, ठीक है। CDN के बगैर जो होस्टिंग होती है उसके अंदर आपको आपका जो ऑफिशियल होस्टिंग होती है वो नज़र आ रही होती है। हम एक वेबसाइट है जिसका नाम है हु इज़, ठीक है, हु इज़ बेसिकली आपकी हु इज़ रिकॉर्ड्स चेक करती है कि ये वेबसाइट कहाँ पे होस्टेड है, कौन रजिस्ट्रार है इसका, कब रजिस्टर हुई थी। तो अगर मैं the skills up dot com को मैं ब्राउज़ करूँ यहाँ पे, the skills up dot com which is our website, इसको अगर मैं सर्च करूँगा तो ये मुझे बता रहा है गो डैडी से डोमेन ली गई थी और इसका जो नेम सर्वर्स है वो ये है, ठीक है। नेम सर्वर्स अब क्या है, नेम सर्वर्स आपकी वेबसाइट की प्राइवेसी प्रोटेक्ट करते हैं कि आपकी वेबसाइट का ऑफिशियल जहाँ पे होस्टेड वेबसाइट है वो नज़र ना आए। अब हमारी कौन सी होस्टिंग है वो कोई भी नहीं लोकेट कर सकता। क्यों नहीं लोकेट कर सकता? क्योंकि हम Cloudflare को यूज़ कर रहे हैं। अगर एक वेबसाइट होगी जो Cloudflare को यूज़ नहीं कर रही है, उसके ऑफिशियल जो सर्वर्स होंगे वो यहाँ पे नज़र आ जाएंगे, ठीक है। अब मैं यहाँ पे अगर गूगल डॉट कॉम लिखता हूँ तो गूगल डॉट कॉम मैंने सर्च किया तो गूगल शायद Cloudflare के साथ अटैच नहीं है, उसकी अपनी होस्टिंग है N S four Google dot com, N S one Google dot com. तो यहाँ से हमें पता लग रहा है कि ये वेबसाइट इस फलां होस्टिंग के साथ कनेक्टेड है और हमने इस होस्टिंग के ऊपर जाके इसको हैक करने की अटैम्प्ट करनी है, ठीक है। तो ये आपकी प्रोटेक्शन करता है और ये डिफरेंस होता है एक Cloudflare अटैच्ड होस्टिंग के अंदर और Cloudflare के बगैर के अंदर। मैं एक बार B B C dot com को भी देख लेता हूँ कि इनकी होस्टिंग Cloudflare अटैच्ड है या नहीं। अब यहाँ पे देखें इनकी भी होस्टिंग जो है वो Cloudflare अटैच नहीं है। हम यहाँ पे जियो डॉट टी वी लिखते हैं विच इज़ जियोज़ वेबसाइट। ये जियो की वेबसाइट जो है वो Cloudflare के साथ अटैच है, तो हम यहाँ से इनकी होस्टिंग को नहीं चेक कर सकते कि ये किस जगह पे होस्टेड है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ए आर वाई न्यूज़ को लिख लूँ तो इसका भी देखते हैं कि इसका नेम सर्वर हमें नज़र आते हैं कि नहीं। अब ये भी अपने Cloudflare को यूज़ कर रहे हैं। सो बेसिकली Cloudflare आपको डिफरेंस, डिफरेंट फ़ायदे देता है। क्या फ़ायदे हो सकते हैं वो? एक तो आपकी वेबसाइट की Security बढ़ाता है कि आपका जो पब्लिक आईपी होता है, आपका जो नेम सर्वर होता है वो पब्लिकली लिस्ट नहीं करता, वो अपने आईपीज़ को शो करता है और उसके बैकएंड के अंदर आपकी ऑफिशियल आईपीज़ लगे होते हैं जो यहाँ से रीडायरेक्ट हो जाती हैं आपकी ऑफिशियल होस्टिंग के ऊपर, ठीक है। और दूसरे नंबर पे वो आपकी वेबसाइट की कॉपी बना लेता है जो हर यूज़र को हर रीजन के लिहाज से शो करवाता है। इससे आपकी ऑफिशियल वेबसाइट की जो रिसोर्सेज होती हैं वो बच जाती हैं और आपका फास्ट एक्सपीरियंस होता है वेबसाइट का यूज़र के साथ।
ये था C D N. C D N क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया। That's it for today. मुझे मोहसिन को इस वीडियो से इजाज़त दीजिए। नेक्स्ट जो हमारा मॉड्यूल है वो कंटेंट राइटिंग का है, उसको हम स्टार्ट करने वाले हैं और उसके अंदर हम इन डेप्थ देखेंगे कि कंटेंट राइटिंग क्या होती है, किस तरह से हमें करनी चाहिए, क्योंकि जो नीश रिसर्च के बाद सबसे मेन टॉपिक होता है कीवर्ड कवरेज के बाद वो कंटेंट राइटिंग होता है, ठीक है। कंटेंट आपने ऐसा लिखना होता है कि आपका जो यूज़र है उसको अच्छा लगे और गूगल को भी अच्छा लगे। हमने कंटेंट जो है वो गूगल के लिए नहीं लिखना होता है, हमने यूज़र के लिए लिखना होता है ताकि यूज़र की मदद हो उसे, और गूगल भी इसी चीज़ को लाइक करता है। लेकिन हम मोस्टली जो आम कॉमन लोग करते हैं वो गूगल के लिए कंटेंट लिखते हैं, यूज़र जाए भाड़ में, गूगल को कंटेंट जो है वो सब कुछ ओके मिलना चाहिए, यूज़र के लिए बेशक बीच में कुछ भी ना हो। तो गूगल अब ऐसे कंटेंट को पेनलाइज करता है, उसकी जो अपडेट्स आ रही होती हैं, कोर अपडेट्स आ रही होती हैं, उनमें वो उनको बुरी तरह से हिट करता है और उनको हर्ट करता है। ये आपने नहीं करना है और अब आपने कंटेंट जो है वो यूज़र और गूगल दोनों के लिए लिखना है। तो उसको कैसे लिखेंगे वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। वो बहुत इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है आपका, आपने उसको ज़रूर देखना है। और आ, इसके बाद फिर हम जो है वो WordPress डिज़ाइनिंग की तरफ जाएंगे कि WordPress डिज़ाइनिंग क्या होती है, ठीक है। That's it for today. मुझे मोहसिन को आज की Module 3 की last video which was content delivery network से इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।